आपको ये पूरे वीकेंड तक रहेगा क्योंकि आज हम सेलेब्रेट करेंगी एक ऐसे म्यूजिकल जीनिस को जिनोंने म्यूजिक सिर्फ कमपोज ही नहीं किया बलकि उसके साथ मस्ती की, छेडखानी की अजीबो गरीब तरजुर्बे किये और ऐसी केरिज्माटिक धुने कमपोज की जिनकी रेंज में आते ही यंग्स्टर्स तो मधोश हुए ही धलती उम्रवालों के दिलों में भी जवानी का सुरूच आ गया और आपका भी कुछ ऐसा ही हालोने वाला है इसलिए उनका नाम लेने से पहले उनके कुछ गाने दिखा देती हूँ सुना देती हूँ फिर आप खुद ही समझ जाएंगे बंगले के पिछे तेरी बेरी के नीचे हारे पिया काटा लगा हाएंगे आ जाहा राजा बंगले के पिछे तेरी बेरी के नीचे हारे पिया काटा लगा हाएंगे हम राजा हम राजा बंद लेके पिछे जीरी बेरी के नीट हायरे पिया बिंद आछे पाए रे लाली चुनर ओढ़ के मुंद के मुखडा अपना निकली अंधेरे में दुनिया के डर से मैं सजना बिंद आछे पाए रे लाली चुनर ओढ़ के मुंद के मुखडा अपना निकली अंधेरे में दुनिया के डर से मैं सजना रात बैरन हुई पोरे साखिया देख हालत मेरी आले कर दिया हाई रे बंगले के पिंछे तेरी भेरी के निंचे हाई रे पिया आहरे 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 पिया बाटा लगा हाई लगा हाँ आजा हाँ राजा बंद लेके पीछे तेरी मेरी के नित हार पिया आई मुसीबत तो अब सोचती हूँ मैं क्यू रह सकीन तेरे मिन सच ही तो कहती थी सखिया फसेगी तो एक दिन आई मुसीबत तो अब सोचती हूँ मैं क्यूं रह सकीनों तेरे मिन सच ही तो कहती थी सखियां भसेगी तू एक दिन भूल तो हो गई जो किया सो किया तू बचा ले बलं आज मेरा जिया हाईरे भंग लेके पीछे तेरी तेरी के नीचे हाईरे पिया काटा लगा हाई लगा आजा हा राजा भंग लेके पीछे तेरी तेरी के नीचे हाईरे पिया सबको पुकारे आनाडी ना समझे ये मिलने का सारा जतन है कैसे बताओं ये चाहत की सैया चुखन है सबको पुकारे आनाडी ना समझे ये मिलने का सारा जतन है कैसे बताओं ये चाहत की सैया चुखन है ये वो काटा सजन जाए ले कर जिया नेंसुई लगे तो निकले पिया हाईरे बंगले के पीछे तेरी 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 के नीचे हाईरे पिया आहारे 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 प्रियाई आहारे एल उjungलीकटे उजाए थाहर्ग का लिजयजड़ा तक्त्त्रीभ गर देरी गरे पियाँ जाँ रहारे बंगले जशन अीचे पोलीजी में आख़से, पोलीजी निखा, प्लोपावावावावावावावारी प्लोपावारा काई भर्चबू, रहावावावावावावावावी पूचान जहाँ मरे सर्भी यहाँ तिरा पीखा छोड़ू पूचान जहाँ मरे सर्भी यहाँ तिरा पीखा छोड़ू लोग लोग बुदा नहां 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 आएगाँ मर्टार मेखिल्पी मर्टी जोड़ि ले नेरी जान अरे अभी रूठे तू अभी माने तू तोबा ये क्या है नसारा कभी बोले ना कभी बोले हाँ तेरी अताओने मारा अभी रूठे तू अभी माने तू तोबा ये क्या है नसारा कभी बोले ना कभी बोले हाँ तेरी अताओने मारा तू लाग चुपा था मुझको बता तेरी नाम जुपी थी प्यार में दिल पे मर वे को ली लेले मेरे चाँ आपाल पे मर वे को लुए आपाल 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 के सब्सक्राट ऐसा तो कभी सोचा ही नहीं यह टार है इतना प्यार आही जय में वाह में तेरी दिल ने यू दिल को बुखारा ऐसा तुक भी सोच ही नहीं ये प्यार है इतना प्यारा आही जय में वाह में तेरी दिल ने यू दिल को बुखारा तेरे चैसा हसी तेरे चैसा जवा कोई है महभूब का प्यार में सिरते मालते जोटे ले ले मेरी जां मेरे बिना तू फी जिन्दगी में अधूरी तो जाने जाया हाँ जीने के लिए अपना में ना जरूरी मेरे बिना तू फी जिन्दगी में अधूरी तो जाने जाया हाँ जीने के लिए अपना में ना जरूरी मेरे दिल में है तू तेरे दिल में हूँ मैं जीना है साथ यहाँ अरे प्यार में दिल पे मारते कोली ले ले मेरी जान प्यार में दिल पे मारते कोली ले ले मेरी जान प्यार में दिल पे मारते कोली ले मेरी जान सही पकड़े मैं पंचमदा याने की आडी बर्मन की ही बात कर रही हूँ और उनके बारे में जो भी मैंने कहा उस पर आप भी अपनी स्टैंप जरूर लगाईएगा इतनी यूनीक धुने वो कंपोस कैसे करते थे इसके जवाब में पंचमदा ने खुद कहा था कि he often dreamt of tunes अक्सर उन्हें ऐसे सपने आते थे जिनमें वो अलग-अलग tunes कंपोस करते हुए नजर आते थे जब उनके पिताजी SD बर्मन को इस बात का पता चला तो उन्होंने पंचमदा को कहा और आइडिया दिया कि जब भी कोई ऐसा सपना आए जागने के बाद फॉरण उसको टेप रिकॉर्डर में गुन-गुना दो या फिर उसके notations बना कर लिख लो फिर उससे improvise करना बहुत आसान हो जाएगा आड़ी बिल्कुल ऐसा ही करने लगे और देखते ही देखते नजाने उन्होंने अपने सपनों में देखी कितनी ही धुनों को अन्जान तक पहुँचा दिया आईए enjoy करते हैं उनके कुछ और songs क्या पता शायद इनकी वी धुनोंने अपने सपनों में ही बनाए होगी अने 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 Bybyůy... है ontem! Rrrrrrrrr!!! Ha, ha, ha! डि्ट union आवा के साथ साथ हवा के साथ साथ यही निरल चलतू संभल मेरे साथ चलतू तुमिज लेके साथ चल तू, तुमिज दिन रात चल तू, संभल मेरे साथ चल तू, ले हाथों में हाथ चल तू, तू साथी चल एक तो ये मौसम है बड़ा सुहाना लाला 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 ला तो मुझे लेके साथ चल तू यूही दिन रात चल तू संभल मेरे साथ चल तू मेरे हातों मेरे हात चल तू उस साथी चल हसते है ये दुनिया तो हसने दे हसते है ये दुनिया तो हसने दे अर नागन बनके इस रुट को डसने दे मुझे को अपनी आखों में बसने थे पनके का चल वो साती चल मुझे लेके साथ चल तू युही दिन रात चल तू संभल मेरे साथ चल तू ले हाथों में हाथ चल तू वो साती चल आपनी रेश मिजल पे लहराने दे अपनी रेश मिजल पे लहराने दे मुझको अपनी बाहों में आने दे तक गई आज बहुत मैं अब जाने देना मिलेंगे फिर तल उसाती तल लालालालाला लालाला लाला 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 अमोर मिय, बोभ आसी तू द्टारचbay लू एसन्य कह carbon ता इसारो मियू अम्हर मियू कर दो करे तो इसार चर कर दो ता इसारो मियू कर दो कर दो ए, हग आगा आ अपने प्यार को याद करा है और कह रहा है कि आए ऐसे नहीं गा के सुनाओं गा के अच्छा दो लफज के है तिल की कहानी या है उबबच या है जवानी दो लफज के है तिल की कहानी या है नुआ पत्र या है जवानी ला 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 अपर व्यादाद सुनाव ला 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 लाव लव प्रैंदल ला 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 लो ला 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 लिवाध यार रहा था ये सश्टी वाला क्या का रहा था को इसे भी यादा रहा था लालालाला लालाला किस से पुराने यादे पुराने या है मुभबत या है जानी इस दिन दिल देके दिन किसने कॉना है इतनी है कुशियों और किसने गुम है इस दिल देके दिन किसने कॉना है किसनी है कुशियों और किसने गुम है लालालाला लालाला लग जागने पे रुट है सुहानी या है मुभबत या है जहानी दो लफजों की है दिल की कहानी या है मुभबत या है जहानी लालाला लाला लालाला लालाला सच यार माइंड फ्रेश हो जाता है इस तरह के गाने सुनकर जो कभी पुरारे होते ही नहीं है All this gold as they say दोस्तों, अपनी टैलेंट के इलावा पंचमदा को जो चीज विरासत में मिली थी वो था अलादीन का चिराग जिसे मुजिकल नोट्स के फॉर्म में सीनियर बर्मन याने कि उनकी पिता सचनदा ने आरडी के डिने में इंजेक्ट कर दिया था जिसका असर आरडी के बच्चपन में ही नजर आने लगा था I mean पंचमदा उन्होंने सिर्फ 9 साल की एज में अपना पहला सॉंग कंपोस कर दिया था And that super hit song was एय मेरी टोपी पलटकेया जिसे SD बर्मन ने 1956 की फिल्म फंटुष में इस्तिमाल किया था बिल्कुल इसी कड़ी में जूणियर बर्मन का कंपोस किया हुआ एक हिलरियस सॉंग और भी था सर जो तेरा चक्राए या दिल डूबा जाए जिसे सचन दाने गुरुदक की क्लासिक फिल्म प्यासा में इस्तिमाल करके लोगों का जबर्दस मरो रंजन किया आगे चलकर जब आड़ी बर्मन एक इंडिपेंडेंट म्यूजिक डिरेक्टर बन गए तब हिंदी फिल्म म्यूजिक की दुनिया में एक रेविल्यूशन सा आ गया खरीबन तेहते साल के अपने करियर में उन्होंने हिंदी फिल्म म्यूजिक की काया ही पलडदी ये कोई इत्तफाक नहीं था ये उनकी क्रियेटिविटी थी उनका डेडिकेशन था उनका जुनूब था जिसकी जलक आपको इन गानों में दिखाई दे जाएगी ला-ला-ला-ला-ला- tutti रोज-रोज कांखों तले पिर इही शपना चले रात मरी का जल जले आप में जिस नरा खाब का दिया जले रोज रोज हाप जले कही सपनों चले रात मरी का जल जले आप में जिस नरा खाब का दिया जले रोज रोज हाप जले आप में जले आप में जले आप में जले नाम की मिसरे बुट लखाई है नीटा नाम ज़ हिल अभी नीटी सी तनाव यह जल से तुहारे तो में की सरी होट लगाई है निया जाव है और इन नीची से लगाई है रोज रोज आखों तले इती ही सपना चले जानवर का जल जले आख में जिन तरा खाम का दिया जले रोज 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 आखों तले एक ही सपना चले रात पर का जल जले आख में जिस तरा खाम का दिया जले रोज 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 आखों तले जो रोज रोजप में जीच मेंज जर रोंचिस पाम के लिच दआता घ्याज मैं पर क्ट्ड़ेगा आखों पर कुछ ऐसे तुमने जुल्प गिरा दी है तुम बेचारे से कुछ खावों की मील गिरा दी है आखों पर कुछ ऐसे तुमने जुल्प गिरा दी है बेचारे से कुछ खावों की मील गिरा दी है रोज रोज आखों तले एक ही सपना चले राद पर का जल जले आख में जिस तरह खाव का दी आजले रोज रोज आखों तले एक ही सपना चले राद पर का जल जले आख में जिस तरह खाव का दी आजले काली पलक तेरी कोरी खुलने लगी है थोड़ी थोड़ी एक चोर नी एक चोर के घर करने चली है चोरी हो चोरी काली पलक पिया मूरी खुलने लगी है थोड़ी थोड़ी एक चोर नी एक चोर के घर करने चली है चोरी हो चोरी काली पलत पिया मूरी आये की बांध के पायल तुहोट तपाये बतन को चुराये नाजुक कमर से लगाए हता की कटारी जालिमा धेरे की धीरे धीरे मेरे गले पर ये बाहों के हंजर जाये की दिल मेरा लेकर रमज के अनाडी बालमा रोज रात को नहीं पान देगी लटों की डोरी हो डोरी काली पलक तेरी गोरी ओ खुलने लगी है थोड़ी थोड़ी एक चोर नी एक चोर के धर करने चली है चोरी ओ चोरी काली पलक पिया मूरी काली थोड़ी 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 ना तो मैं डोर से बांधू ना जाल बिछाओं न तीर चलाओं ना जुक कमर से लगाओं छुरी न पटारी हाजना शचना मैं तो तेरा दिल लूगी तुझी से चुपा के नजर को बचा के यूँ ही तरा मुस खा के कहूंगी अलाड़ी हाजना रोज रास को तेरे घर होगी तेरी चोरी ओ चोरी काली पलक पिया मूरी ओ भुले लगी है थोड़ी थोड़ी एक चोरनी एक चोर के घर करने चली है चोरी ओ चोरी काली पलक तेरी गोरी अच्छी हुई मेरी चोरी के एक दिल खोया तो एक दिल पाया ऐसे कोई पास आया के आ गया लुटने का मजा अच्छी तेरी मेरी जोड़ी के लुट गए दोनों तो बस गए दोनों अच्छी लिपट गए दोनों हुआ जब वादा तारी था रोज रात को मिलेंगे चंदा और चकोरी चकोरी काली पलक तेरी कोरी भुले लगी है थोडी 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 एक चोर नी एक चोर के घर पर ने चली है चोरी As a full-fledged music director, Adi Barman ने अपना पहला गाना कंपोस किया था गुरुदत की suspense thriller film राज के लिए पंचमदा ने गीता दर्थ, आशा भोसले और शमशाद बेगम की आवाज में दो गाने भी record कर लिए थे मगर फिल्म शुरू होने से पहले ही shelf हो गई उसके बाद दो सालों तक वेट करके 1961 में उनकी पहली film release हुई चोटे नवाब जिससे produce किया था उस वक्त के star comedian महमूद ने चोटे नवाब के music के लिए महमूद actually SD बर्मन से बात करने गए थे पर जादा busy होने की वज़े से बर्मन दाने मना कर दिया वहीं पर महमूद की मुलाकात RD से हो गई और उन्होंने on the spot जूनिया बर्मन को final कर दिया तो ऐसे हुई हमारे RD बर्मन की अपनी मंजिल पर पहुँचने की पहली शुरुआत रिम जिम गिरे सावन सुनग सुनग जाए मन भीगे आज इस मौसम में लग कैसे अगन दिम जिम जिम गिरे सावन सुनग सुनग जाए मन भीगे आज इस मौसम में लग कैसे अगन ला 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 पहले भी यूँ तो बरसे थे बादल पहले भी यूँ तो भीगा था चल पहले भी यूँ तो बरसे थे बादल पहले भी यूँ तो भीगा था आचल अपके बरसे क्यों सजल सुलग सुलग जाए मन भीगे आज इस मौसम में लगी कैसी ये अगल ला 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 इस बार सावन देहता हुआ है इस मार मौसम बहका हुआ है ला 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 इस मार सावन देहका हुआ है इस मार मौसम बहका हुआ है जाने पिके चली क्या पवन सुलग सुलग जाए मन जीगे आज इस मार मौसम में लग कैसी ये अगल रिमचम गिरे सावन सुलग सुलग जाए मन जीगे आज इस मार मौसम में लग कैसी ये अगल रिमचम गिरे सावन लालाला लाला लाला रिमचम गिरे सावन छोटे नवाब के डेवच के बाद जिस फिल्म ने diferentes एती नाचिन हुसें ने फ्रडूस किया और डिरेक्ट किया था स्टार डिरेक्टर विजयानन ने 1966 की फिल्म तीसरी मंजिल में कुल छे गाने थे जिन्हें मजू सुल्तान पूरी ने लिखे थे R.D. बर्मन ने उन सब में ऐसी जान डाल दी कि मुजिकल वर्ल में एक तेहल का ही मचा दिया The audience was exposed to a completely new sound for the first time R.D. बर्मन ने अपनी उस पहली सफलता का क्रेडिट मजू सहाब को दिया क्योंकि नासर हुसायन के सामने उन्होंने ही तीसरी मंजिल के लिए पंचमदा का नाम रेकमेंड किया था तो आएए देखते हैं और सुनते हैं कुछ ऐसे गीत जिसे लिखे थे मजू सहाब ने और जो ने कंपोस किया था पंचमदा कही नच जाँ आज कही मत जाँ फिर मिले ना मिले ये पर ये समाँ पामिया आज जाँ कही नच आज नहीं मत जाँ फिर मिले ना मिले ये पर ये समाँ पामिया ये जो पस में पदम नहीं तेरे मैं समाँगी तू आज नहीं तेरे तिरे दिल की मत नहीं है याँ ये जो पस में पदम नहीं तेरे मैं समाँगी तू आज नहीं तेरे तिरे दिल की मत नहीं है ये याँ जाने वफा सच है किसको पता धिर मिले ना मिले ये पर ये समाँ बाहों में आजा मेरी राहों खटिया तेरी आँखें मेरे रम की दबा तेरी बातें तो फिर और जाना है कहां मेरी राहों कटिया तेरी आँखें मेरे रम की दबा तेरी बातें तो फिर और जाना है कहां सही न जा आज नहीं मत जा फिर मिले ना मिले ये पर ये समाँ आज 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 उल्जन तेरी मेरे सब जानूं कुछ तेरी तरह से है चानूं जो मेरे रम क्या जानी दबा तो जब दिल हुआ तेरा दिवाना ठोगड में है सारा जमाना मेरा क्या करेगा ये तहां जाने वफा सच है किसको बता फिर मिले ना मिले ये पर ये समाँ बाहु में आजा कही ना आज पही मनता फिर मिले ना मिले ये पर ये समाँ और क्या आ सब 1970s का दौर तो पूरी तरह से आडी बर्मन के नाम रहा क्योंकि इन 10 सालों में उनकी करीब 130 फिल्म में रिलीज हुई जिनमेंसे उनकी दर्जनों फिल्में ऐसी थी जिन्होंने मिउजिक के माहिने ही बदल दिये लाइक कटी पतंग, अमर प्रेम, हरे रा महरे कृष्णा, कारवा, आपकी कसम, शोले, महभूबा and so many more. अपनी इन सभी फिल्मों में पंचमदा ने वेस्टर्न, इंडियन और क्लासिकल म्यूजिक का जो फ्यूजिन क्रियेट किया, ऐसा 1970s से पहले की फिल्मों में कभी नहीं हुआ. ऐसा ही एक और ultimate example है, फिल्म पडोसन का सौंग, एक चतरुनार करके सिंगार, जो हाई-टेक के मौजूदा दौर में भी किसी भी म्यूजिक डिरेक्टर और सिंगर के लिए एक चालेंज से कम नहीं है. अपने सिंगर्स के लिए भी पंचम दा एक जोहरी के तरह थे, जो उनकी रेंज को पहचान कर, उनसे बहतरीन गाने गवाते. Especially, जब सिंगर आशा भोसले हो, तो मुश्कल से मुश्कल गानें कमपोस करने के लिए पंचम इंस्पायर हो जाते, because he knew nothing was impossible for his favorite singer आशा जी. क्या क्या मुश्कल शुक्रिया करम महर्बानी दोस्तों जिन्दगी हसीन है मगर सिर्फ उनके लिए जिनोंने प्यार किया है क्योंकि सिर्फ प्यार करने वाले जानते हैं कि आन बान और शांस जीना किसे कहते हैं है ना प्यार करने वाले प्यार करते हैं शानते जीते हैं शानते मरते हैं शानते प्यार करने वाले प्यार करते हैं शानते जीते हैं शानते मरते हैं शानते comprो करते हैं शानते हैं शानते हैं शानते हैं शीत थास्ञे आफेट शानते atau शानते हैं, शानते शॉतेशन शॉते रानते शॉते च्क्त्क भाउとुर्ट कर दो हुआ जया और ओलते हैं किसी का जो नाम उनको हजारों सलाम जब भी रुकते नहीं कहीं जुकते नहीं जाहे कुछ भी वो अंजाम पालेते हैं किसी का जो नाम उनको हजारो सलाम सभी रुखते नहीं, कहीं जुखते नहीं जाहे कुछ भी वो अंजाम यार की गली से बुजरते हैं शान से जीते हैं शान से मरते हैं शान से प्यार करने वाले प्यार करते हैं शान से जीते हैं शान से मरते हैं शान से कर दो चूब उना झाल रस्ता नहीं ये आता, देना पड़ता है इंतिहाँ ये है दिल की लगी, ये नहीं दिल लगी, आते है कई तूपा ओ, रस्ता नहीं ये आता, देना पड़ता है इंतिहाँ यह दिल की लगी यह नहीं दिल लगी आते हैं कई तूपां वो डूबते फिर उभरते हैं शान से जीते हैं शान से मरते गई शान से हम प्यार करने वाले प्यार करते हैं शान से जीते हैं शान से मरते हैं शान से शान से तूब लगी ते लिए इक जिश्टा आया है सुन सुन डडी तेरे लिए इडिश्टा आया है सुन सुन खरी मेटाब उन सुन डडी तेरे लिए ला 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 रखिकावालाला, यालना rare, लगोरी लखाय आलाई अच्छे घर का दड़ता है पत्थ अपलाता है पांच बाता है जब तूड़ी पीकर आता है पीता है जब जूबे में वो आउके आता है पांच फिरोस कहां तस कभी कभी ही होती है अच्छा दापा बड़े कभी को रमी होती है रोस कहां कैसा होता है दाके पढ़ते हैं आदे दिनों के चारे के दिल में खटते है सुन, सुन, सुन te नर्क हाष पटते है सुन, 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 सुनन बổiड़े यकि अचा आए आता है आता है पुस्खा बस चले तो दिल पी तोड़के आएगा सीटी एक बजा दोगी तो जार के आएगा सांस पजा कम सुनती है पस बोलती हुचा है सुना थी सुनता है पस मूशे वुचा है सुन-सुन दरके में क्या Guinth सुन दीटी भी सुन सुन-सुन दिदобы ते लिए किक रिSHTा आया है सुन-सुन दिद्य ते लिए किक रिष्टा आया है दुनिया भर के इंटिलेक्ट्रोल अकसर कहते रहते हैं कि त्रू जीनिस लाइज, इन सिंप्लिस्टी, पंचमदा उसके बेस्ट इग्जाम्पल थे, जो उनके दो गानों में अलग-अलग तरीकों से नजर आती है, जैसे की चेंगारी को ही भढ़के, जिसकी कॉंपोजिशन जितनी पैशनेट और कॉंप्लिकेटड लगती है, उतनी ह तो देखा तो ऐसा लगा, लेकिन अपने अपने जॉन्डर में दोनों फेवरिट और एवर्ग्रीन है, इन दे सेम वे, modern music के कुछ legendary composers ऐसा मानती हैं कि human voice is the most magnificent instrument, लेकिन RD इस बात को 50 साल पहले ही समझ गय थे, और अपने compositions में उन्होंने कुछ इस तरह से यूस किया, जिसके बारे में दूसरे composers उस वक्त सोच भी दी सकते थे, जैसे कि फिल्म अपना देश का वो song जिसे उन्होंने खुद गाय था, दुनिया में लोगों को, you remember, किस-किस तरीके से उन्होंने अपनी voice को modulate किया खा, फिर्म शोले और सत्य पर सत्ता की गाने भी इसी modulation के best examples है, let's watch कि अपनी को मैं बूबा, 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 मैं बूबा हूँ में बुल खिलते हैं, जब सेहरा में मिलते हैं, मैं और तू मैं बुल भार जब निकलाव, ज़न से तरह से निकलाव पुल्बारों से निकला चांदी तेरों से निकला दिन दूमा मैं भूबा, मैं भूबा, मैं भूबा, मैं भूबा फुल जब में भूखिलते हैं, जब सहरा में बिलते हैं मैं भूबा, मैं भूबा, मैं भूबा, मैं भूबा उसनु इश्क कि लाहों में, भाहों में निकाहों में उसनु इश्क कि लाहों में, भाहों में निकाहों में तिल जुबा मैं भूबा, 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 मैं तुम ने वो क्या देखा जो कहा दिवाना हमको नहीं कुछ समझ जरा समझाना प्यार में जब ही आख कहीं लड़ जाए तब धड़कन और बेचैनी बढ़ जाए जब कोई गिनता है रातों को तारे तब समझो उसे प्यार हो गया प्यारे प्यार तुम्हें किस मोड पे ले आया ये दिल कर हाए कोई ये बताए क्या होगा प्यार हमें किस मोड पे ले आया के दिल कर हाए कोई ये बताए क्या होगा बत्ती आप जादो बत्ती आप जादो अरे बत्ती तो बुजा दे गया है बत्ती आप जादो किमीद नहीं आती है बत्ती आप जाने वाले जाने तब आएगी शोर न मचाओ वर न भावी जाग जाएगी प्यार तुम्हें किस मोड पे ले आया के दिल कर हाए कोई ये बताए क्या होगा किस मोड पे ले आया के दिल कर हाए कोई ये बताए क्या होगा अरे होगा क्या ते लोड क्यों को लेके आता प्यार तुम्हें किस मोड पे ले आया के दिल कर हाए कोई ये बताए क्या होगा क्यार तुम्हें किस मोड पे ले आया के दिल कर हाए कोई ये बताए क्या होगा आखिर क्या है ऐसी दी मजबूरी अरे मिल गए दिल फिर भी क्यों है ये दूरी अरे दम तुम से जीन कले आएंगे अरे जीना घरवावों ने अगर मंजूरी अरे अरे दम तुम से जीन कले आएंगे अरे जीना घरवावों ने अगर मंजूरी प्यार हमें किस मोड पे ले आया के दिल है आएंगे कोई ये बताए क्या होगा प्यार हमें किस मोड पे ले आया के दिल कर है आएंगे कोई ये बताए क्या होगा पंचम के दोस्तों में राजेश खर्ना और किशोर कुमार सबसे स्पेशल थे और क्रियेटिव फ्रंच पर भी इस च्वायों ने करीब 32 फिल्मों में एक साथ काम किया और हिंदी सिनमा के संगीत को अमर बना दिया सा बहतरीन कॉमिलेशन बहुत कम ही देखने को मिलता है परिचय, आंधी, खुश्बू, किनारा, इजाज़त, घर, नमकीन या मासूम जैसी कितनी ही फिल्में हैं जिनमें क्लासिकल, रोमांटिक, मलोडिस और कॉमेडी टून्स का बहतरीन इस्तिमाल हुआ है सो, let's enjoy these songs, written by Golzar and composed by Aadi Barman, जिन्हें music lovers प्यार से पंचम या बॉस भी कहते हैं तेरे मासून सवालों से परिशान हूँ मैं, ओ, परिशान हूँ मैं तुझ से नारा सही जिन्दगी हैरान हूँ मैं, ओ, हैरान हूँ मैं तेरे मासून सवालों से परिशान हूँ मैं, ओ, परिशान हूँ मैं जीने के लिए सोजा ही नहीं दड़ सम्हालने होंगे जीने के लिए सोजा ही नहीं दड़ सम्हालने होंगे मुस्कुराएं तो मुस्कुरान के गर्ज युतारने होंगे मुस्कुराओं कभी तो लगता है जैसे होटों की तर्ज रखा है ओ, तुझसे नाराज नहीं जिन्दगी हैरान हूँ मैं ओ, हैरान हूँ मैं जिन्दगी तेरे गमने हमें रिष्टे नए समझाए जिन्दगी तेरे गमने हमें रिष्टे नए समझाए मिले जो हमें धूप में मिले चाओ के छंडे साए जिन्दगी तेरे चाओ आज रहें जोगा जिन्दगी का है जोगा जिए मैं दूबच्चाना रहें क्यों? इसलिए नहीं रहें तो आपको अच्छाना रहें और भी तो बच्चे रहते हैं मैं तुली में नहीं रह सकता है? नहीं. आपको यही रहना है हॉस्टल में कुछ दिन. समझे? मैं आपके ताप क्यों नहीं रह सकता? तुसके नाराज नहीं धिंदेगी हैरान हूँ मैं हैरान हूँ मैं आपके तुस्टल में हुआ है आपके तुस्टल में आपके तुस्टल में आज लगम भर्याज है भूग बरस जाएगी आप अगर भर्याज है भूग बरस जाएगी कल क्या पता इनके लिए आँखे तरस जाएगी आपके तुस्टल में एक आउसु छुपा के रखा था वेरी गुद और यह कौन है यह मैं और मेरे पापा आपके पापा चश्मा भंदे हैं हाँ तुस्टे नाराज नहीं भंदगी हैरान हूँ मैं हैरान हूँ मैं तेरे मासू सवालों से परिशान हूँ मैं ओ परिशान हूँ मैं ओ परिशान हूँ मैं ओ परिशान हूँ मैं हूँ मैं तुस्टे नहीं दे जाए आने वाला है आने वाला है आने वाला है खुसके तो इसमें जिन्देगी पिता दो बल जो ये जाने वाला है तो आने वाला पल जाने वाला है उसके तो इसमें जिन्देगी बिता दो पल जो ये जाने वाला है एक बार मिली मा तुरु निसी दली एक बार मिली मा तुरु निसी दली ओ घिलते हुए कहा फुषबास मैं चली देखा तो यही है गुंदा तो नहीं है बल जो ये जाने वाला है ओ आने वाला पल जाने वाला है खुषके तो इसमें जिन्देगी बिता दो पल जो ये जाने वाला है कर दो चार में जाने चुषके तो ये जागा kita को औल एक बार वक्ष से लम्हा गिरा नहीं लम्हा गिरा नहीं नहीं पुड़ा सा हसा के पुड़ा सा दुरा के पल ये भी जाने वाला है ओ आने वाला पल जाने वाला है उसके तो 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 ये जाने वाला है आने वाला पल जाने वाला है आने वाला पल जाने वाला है दोस्तों, नाइन तीस का दौर आते आते पंचम दा की चमक थोड़ी फीकी पढ़ने लगी तो कुछ लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि RD is over now पर आप तो जानते, कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना ये प्रूफ्ट एवरीवन रोग 4th January 1994 को इस दुनिया से जाते-जाते वो उनके सारे फैंस के लिए 1942 अ लव स्टोरी जैसा ऐसा नॉक आउट पंच दे दे गए कि उनके सारे क्रिटिक्स दंग रहे गए 54 was not the age to die for a genius like Ardipal पर क्या पता, शायद उपरवाले को उनसे जादा प्यार था इसी खयाल के साथ हम आज का एपिसोड खत्म करते हैं फिर मिलेंगे बहुत ही जल्ब एक नए थील के साथ